दोस्तो टेलिस्कोप जिसको बड़ी-बड़ी स्पेस एजन्सी और बड़े-बड़े साइंटिस इस्पेस की रिसर्च करने में यूज लेते हैं टेलिस्कोप मैंली तीन परकार के होते हैं पहला है Reflecting Telescope, दूसरा है Reflecting Telescope और तीसरा है Compound Telescope जिसमें Compound Telescope एक Hybrid Telescope है जिसके अंदर Reflecting और Reflecting दोनों फिचर दिये होते हैं Reflecting Telescope में कुछ Popular Telescope है Newtonium Telescope और Cassgarian Telescope और वही Compound Telescope का Popular Telescope है Next Star Telescope और दोस्तों हम सभी को पता है कि सभी अलग-अलग Space Agency के अलग-अलग Space Telescope है जो की Earth के Orbit में Revolve कर रहे हैं जिसमें से सबसे Popular है Hubble Telescope जिसको NASA की Space Agency और EURO की ESA यूज़ करती है ये Hubble Telescope अर्थ से 547 किलोमेटर की दूरी पे रिस्तित है और ये टेलिसकोप अर्थ के हर दिन 15 ओर्विट करता है जिसके अंदर एक ओर्विट को करने में इसको 95 मिनिट लगते हैं कर दो कर दो करता है